नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। साथियों, class 11th में यूनिट 3 स्टार्ट करते हैं। यूनिट 3 तत्वों का वर्गीकरण और गुणों में आवर्तिता। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पीरियोडिक टेबल के बारे में कैसे याद किया जाए, कितने भागों में डिवाइड किया गया है, ये सारी चीज़ें इससे पहले वाले लेक्चर में इस पीरियोडिक टेबल के बारे में अपनों ने चर्चा करी थी। केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल का याद होना, तत्वों के संकेत याद होना, तत्वों के परमाणु क्रमांक याद होना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अगर अपने को तत्वों का कहीं पर भी अपन रिएक्शन लिखते हैं या फिर कहीं पर फार्मूला लिखते हैं तो वहाँ पर एलिमेंट के सिंबल मालूम होने चाहिए, तभी अपन रिएक्शन और फार्मूला लिख पाएंगे। तो सबसे पहले जो है इन तत्वों का जो वर्गीकरण किया गया है, हमें तो ऐसा दिख रहा है कि ये तत्वों का वर्गीकरण अभी जो है इस पीरियोडिक टेबल में जो है पूरी तरह से क्या है जमा रखे हैं, सिस्टमेटिक तरीके से जमा रखे हैं। लेकिन इन तत्वों को इतना सिस्टमेटिक तरीके से मेटल, नॉन मेटल, परमाणु क्रमांक के हिसाब से जमाना कितना मुश्किल हुआ होगा। जब शुरुआत में जब तत्वों के बारे में स्टडी किया जाता था तो मतलब स्टडी करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी कि किस तत्व की प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, किस तत्व का नेचर कैसा होगा, ये सारी उस टाइम पे प्रॉब्लम्स आती थी। जैसे कि अभी हम बात करें ये जैसे कि इन एलिमेंट्सों को एक ही साथ रखा गया, मतलब इनकी प्रॉपर्टीज़ सेम है, इनके गुण जो है लगभग समान है, इनके गुण समान होंगे तभी इनको एक साथ रखा गया, मतलब अलग-अलग फैमिली बना दी गई, उनको एक एक साथ रखा गया अलग-अलग फैमिली में। आपको इसमें दिख रहे हैं कि तत्वों को जो है कितने 7 आवर्त हैं और 18 वर्ग हैं, 7 आवर्त और 18 वर्ग इस पीरियोडिक टेबल में दिख रहे हैं। लेकिन इनकी शुरुआत कैसे हो, तो शुरुआत में जैसे कि डोबेराइनर का त्रिक नियम आया, न्यूलैंड का अष्टक नियम आया, मेंडलीफ का आवर्त नियम आया और फिर ये आधुनिक आवर्त नियम मोस्ले ने प्रपोज किया था। अभी जो अपन पढ़ते हैं पीरियोडिक टेबल को, वो पढ़ते हैं परमाणु क्रमांक के हिसाब से तत्वों को जमा रखा है। जब मेंडलीफ के आवर्त नियम की बात करेंगे तो मेंडलीफ के आवर्त नियम में तत्वों को परमाणु भार के हिसाब से जमा रखा है। लेकिन इनसे पहले भी न्यूलैंड साहब आए थे, लोथर मेयर आया था, और न्यूलैंड, Lother Meyer, Dobereiner, ये सब आए थे। तो हम शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। इसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में डिस्कशन कर लिया था। ठीक है, हमने पिछले लेक्चर में इसके बारे में डिस्कशन हो चुका था। हम्म, हम शुरुआत कर रहे हैं डोबेराइनर का त्रिक नियम। ठीक है, डोबेराइनर का त्रिक नियम क्या है? तो सबसे पहले एलिमेंट्स को डोबेराइनर ने, सबसे पहले जो एलिमेंट्स थे उनको क्लासिफाई करने के लिए डोबेराइनर ने कुछ कोशिश करी। ठीक है, एलिमेंट्स के बारे में तो जानकारी थी कि इस एलिमेंट का ये एटॉमिक नंबर है, ये एटॉमिक मास है, मतलब परमाणु भार है इसका, ये परमाणु क्रमांक है, ये सारी चीज़ें तो जानकारी थी। लेकिन उनको एक एक साथ में रखना, ये कैसे रखा जाए, तो डोबेराइनर साहब ने कोशिश करी। जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर कि एक तो लिया अपनों ने सोडियम, सोडियम, ये लिया भैया हमने सोडियम, ये सोडियम, ये लिया मैंने लिथियम और ये लिया मैंने क्लोरीन। सोडियम, लिथियम और क्लोरीन, ये तीन लिए मैंने, लिथियम, सोडियम और सॉरी पोटेशियम, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम लिया, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन लिया, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम लिया। ये चीज़ें करके देखी अपनों ने। ओके, तो ये जो नियम है, ऐसे ऐसे जोड़े बनाए, तीन तीन के जोड़े बनाए डोबेराइनर साहब ने। जैसे ये जोड़ा बनाया क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का जोड़ा बनाया, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम का जोड़ा बनाया, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम इनका जोड़ा बनाया। और फिर ये देखा, क्या देखा कि इनके ये जो नंबर हैं, ये इनको क्या कहते हैं, परमाणु भार। इसका लिथियम का सात होता है, सोडियम का परमाणु भार तेईस होता है, पोटेशियम का परमाणु भार कितना होता है, उनचालीस होता है। ऐसे ही कैल्शियम का परमाणु भार चालीस होता है, स्ट्रॉन्शियम का परमाणु भार इक्यासी होता है, बेरियम का परमाणु भार एक सौ बत्तीस होता है। क्लोरीन का परमाणु भार 35.5 होता है, ब्रोमीन का परमाणु भार 80 होता है, आयोडीन का परमाणु भार 127 होता है, है ना, 127 होता है। अब देखा क्या कि जैसे कि ये लिथियम लिया, लिथियम का परमाणु भार कितना है, सात है, सोडियम का कितना है, तेईस है, पोटेशियम का कितना है, उनचालीस है। ओके, अब ये दोनों जो साइड वाले एलिमेंट्स हैं, ये दोनों जो साइड वाले एलिमेंट हैं, ये और ये, मतलब पोटेशियम और लिथियम और पोटेशियम, इन दोनों के परमाणु भार को जोड़ दिया तो seven plus thirty nine, seven plus thirty nine upon two लिख दिया। सेवन प्लस थर्टी नाइन कितना हो जाएगा, forty six, forty six by two मतलब आपको कितना मिलेगा, ट्वेंटी थ्री। अब आपको जो ये ट्वेंटी थ्री जो मिल रहा है, ये ट्वेंटी थ्री परमाणु भार किसका मिल रहा है, सोडियम का मिला। किसका मिला, सोडियम के मिला। तो डोबेराइनर ने अलग-अलग तत्वों के क्या बनाए, त्रिक बनाए। डोबेराइनर का त्रिक नियम कहते हैं ना, तो ये त्रिक बनाए, तीन तीन के जोड़े बनाए तत्वों के। उन्होंने यह देखा कि मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा होता है। डोबेराइनर के त्रिक नियम के अनुसार क्या बात करते हैं कि इस नियम के अनुसार तीन तीन तत्वों के तीन तीन के जोड़े बनाए और उनमें मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा होता है। ये बता दिया किसने, डोबेराइनर साहब ने। यही चीज़ तो लिखी हुई है, लेकिन ये सारी चीज़ें हर एक एलिमेंट्स के साथ में लागू नहीं होती है।
है ना, हर एक हर एक हर एक जोड़े के साथ में बराबर फैक्ट लागू नहीं होती है। जैसे कि यहाँ पर अपनों अपने को यहाँ पर कितना मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है भैया 81.25 और यहाँ पे क्या आ रहा है 80 आ रहा, तो यहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन आ रहा। यहाँ पे अपने को क्या मिल रहा है, फैक्ट मिल रहा है कि इन दोनों तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा क्या होगा, मध्य वाले तत्व का परमाणु भार। मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा होता है। अब यहाँ पर भी 88.5 आ रहा, तो लगभग बराबर आ रहा है, ठीक है, लगभग बराबर आ रहा है यहाँ पर तो कि कैल्शियम का परमाणु भार 40 है, बेरियम का 132 है, इन दोनों के परमाणु भार को जोड़ दिया और बटे में दो लिख दिया, तो मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा होता है। किसने कहा ये? डोबेराइनर साहब ने। मेरी बात आप समझ रहे होंगे, ठीक है। सन अठारह सौ उनतीस में डोबेरिनर ने सर्वप्रथम यह विचार प्रकट किया कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भार से संबंधित होते हैं। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण किससे रिलेट होते हैं? उनके परमाणु भार से संबंधित होते हैं। उन्होंने रासायनिक गुणों के आधार पर मिलते जुलते तीन तीन तत्वों के कुछ समूह पेश किए, ठीक है। उन्होंने रासायनिक गुणों के आधार पर मिलते जुलते, जैसे कि रासायनिक गुण क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का मिलता जुलता है, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम के रासायनिक गुण आपस में मिलते जुलते हैं, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम के रासायनिक गुण आपस में क्या है, मिलते जुलते हैं। तो जिनके रासायनिक गुण आपस में मिलते जुलते हैं उनके क्या है, तीन तीन तत्वों के कुछ समूह पेश किए, जिनमें बीच वाले तत्व का, जिनमें बीच वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भारों का औसत पाया गया। समझ में आया? या ऐसे भी लिख सकते हैं कि डोबेराइनर के त्रिक नियम के अनुसार क्या क्या कहते हैं अपन कि मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का क्या होता है, आधा होता है, ठीक है। जिनमें बीच वाले तत्व का परमाणु भार, जैसे अपन सोडियम की बात करें, जैसे अपन सोडियम की बात करें, बीच वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भारों का औसत पाया गया। इन दोनों का औसत क्या है, ये, इन दोनों का औसत निकालेंगे तो कितना आएगा, 23 औसत पाया गया। तीन तीन तत्वों के समूह को डोबेराइनर, डोबेरिनर त्रिक कहलाते हैं। समझ में आ गया? ये वाले, ये परमाणु भार दे रखे हैं, एलिमेंट्स, एलिमेंट्स परमाणु भार, एलिमेंट्स परमाणु भार। यह प्रयास कुछ तत्वों के लिए तो सफल रहा, ये प्रयास किया डोबेराइनर ने जमाने के कि तीन तीन के जोड़े में जमा देता कि अपने को स्टडी करने में आसानी रहेगी, कि जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम का जोड़ा बन गया, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का जोड़ा बन गया, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम का जोड़ा बन गया। तो यह प्रयास कुछ तत्वों के लिए तो सफल रहा, किंतु सभी तत्वों को ऐसे त्रिक समूह में विभाजित करने में क्या रहा, असफल रहा। ड्यूमा ने सजा श्रेणी तथा डी चांद कोर्टायस ने टेल्यूरिक हेलिक्स रूप में परमाणु भार के आधार पर ही तत्वों का वर्गीकरण को असफल प्रयास किया। तो ये सारे असफल प्रयास से इसको छोड़ो, अभी अपना का डोबेराइनर का त्रिक नियम यहाँ तक लिख लिया जाएगा। यह प्रयास कुछ तत्वों के लिए तो सफल रहा, किंतु सभी तत्वों के लिए यह त्रिक नियम सफल नहीं रहा। ओके, तो डोबेराइनर का त्रिक नियम डोबेराइनर साहब ने दिया था ये, और इस नियम के अनुसार तीन तीन तत्वों के समूह बनाए गए, ठीक है, तीन तीन तत्वों के क्या बनाए गए, समूह बनाए गए। उसमें यह देखा गया है कि मध्य वाले तत्वों का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत होता है, या मध्य वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के योग का आधा होता है। ये बात किसने बताई, डोबेराइनर साहब ने। अब बात करें न्यूलैंड का अष्टक नियम। अब डोबेराइनर ने तो कोशिश कर ली, अब न्यूलैंड का अष्टक नियम आया। उन्होंने भी सोचा कि मैं भी बता दूं कि कैसे इनको क्लासीफाई किया जाए और कैसे किस तत्व के बाद में कौन सा तत्व उसके समान गुणों वाला आ जाए, ये बताने के लिए न्यूलैंड साहब आए। न्यूलैंड का अष्टक नियम, न्यूलैंड का अष्टक नियम ध्यान से देखिएगा। इन्होंने क्या किया, जो संगीत के जो जोड़े होते हैं सारे गामा प ध नि सा, सारे गामा प ध नि सा, उसी हिसाब से ये जो एलिमेंट्स दे रखे हैं hydrogen, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen. Oxygen के बाद में सारे ग म प ध नी, नी के बाद वापस क्या आता है, सा आता है। तो ये वापस यहाँ पे आ रहा फ्लोरीन, यहाँ पे आ रहा सोडियम, यहाँ पे आ रहा मैग्नीशियम, यहाँ एल्यूमिनियम, यहाँ सिलिकॉन, यहाँ फास्फोरस, यहाँ आ रहा सल्फर। कहने का मतलब ये है कि हाइड्रोजन के बाद समान गुण वाला कौन आ रहा, फ्लोरीन आ रहा। लिथियम के बाद कौन आ रहा भैया, सोडियम आ रहा। बेरिलियम के पास कौन बाद कौन आ रहा, मैग्नीशियम आ रहा। बोरान के बाद कौन आ रहा, एल्यूमिनियम। कार्बन के बाद समान गुणों वाला सिलिकॉन, नाइट्रोजन के बाद समान गुण वाला फास्फोरस, ऑक्सीजन के बाद क्या आ रहा, सल्फर आ रहा। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, इसका परमाणु क्रमांक एक है, इसका तीन है, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक दो तीन, एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस नहीं, यहाँ पे आएंगे ग्यारह, क्योंकि उस टाइम पे अक्रिय गैसों की खोज नहीं हुई थी। तो ये ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और ये सोलह, ठीक है। अब इनके परमाणु भार के हिसाब से देखा गया इनको, है ना, परमाणु भार के हिसाब से जमाया गया था उस टाइम पे। तो परमाणु भार के हिसाब से ये क्रम था उनका, परमाणु भार के हिसाब से जमाना। ये तो परमाणु क्रमांक लिखा हुआ है, लेकिन परमाणु भार के हिसाब से जमाया गया था। तो यहाँ पर देखिए अपन कि ये है सा रे ग म प ध नी, और वापस क्या आएगा, सा आएगा। तो यहाँ पर वापस सा आ रहा, ठीक है, तो सेम स्वर आ रहा, यहाँ पे रे आ रहा तो वापस सेम स्वर आ रहा, संगीत में जो स्वर आता वो सेम आ रहा है। तो इसी प्रकार से उन्होंने ये कहा कि यहाँ से शुरुआत करेंगे तो जो वापस संगीत में जो आठवां स्वर सेम होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, पहला और आठवां सेम होता है। ऐसे ही यहाँ से पहले क्रम से चालू करेंगे और इससे जो आठवां जो एलिमेंट आएगा वो क्या आएगा, सेम गुणों वाला आएगा, सेम प्रॉपर्टीज़ वाला आएगा।
सेम गुणों वाला आएगा, सेम प्रॉपर्टीज वाला आएगा। ये किसने कहा? न्यूलैंड साहब ने। मज़ा आ गया, कूदने लग गए वो तो। अब कूदने तो लग गए भाई साहब, लेकिन आगे जाके ये नियम क्या हो गया, फेल हो गया। क्योंकि आगे जाके ये ये वाली जो ट्रिक्स है ना कि आठवां वाला वापस समान गुणों वाला मिलेगा, वो वाली बात हजम नहीं हुई। मेरी बात समझे आप? तो वो वाली बात हजम नहीं हुई आगे जाके। तो ये जो है संगीत के जो संगीत में जो सात स्वर होते हैं, ठीक है, पहला और आठवां स्वर सेम होता है, उसी प्रकार से समान गुणों वाले तत्व की परिकल्पना की गई कि पहले कोई एलिमेंट्स पहले नंबर पर आ रहा है तो उसी के समान जो है वो कौन सा होगा, इससे आठवें नंबर पर जो आएगा वो समान गुणों वाला एलिमेंट्स होगा। ओके, आगे बढ़े। तो न्यूलैंड ने उस समय तक ज्ञात तिरसठ तत्वों के आठ आठ के समूह में वर्गीकृत किया और अष्टक नियम का प्रतिपादन किया। इस नियम के अनुसार यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में रखा जाए तो कोई भी तत्व अपने आठवें तत्व के समान गुणधर्म वाला होगा। जैसे कि संगीत में आठवां स्वर प्रथम स्वर के समान होता है। उदाहरण, लिथियम से शुरू करने पर आठवां तत्व कौन सा होता है? सोडियम आता है। जैसे यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं अपन लिथियम से, जैसे लिथियम से शुरुआत करी तो आठवां कौन सा आ रहा? सोडियम आ रहा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठवां ये सोडियम आ रहा है। ठीक है, आप मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में देखोगे तो हीलियम और नियॉन भी आ गया, लेकिन उस टाइम पे रिसर्च नहीं हुए थे, इसलिए यहाँ से हाइड्रोजन के बाद में डायरेक्ट कूद के कहाँ पर आ गए, लिथियम, फिर beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Fluorine के बाद में वैसे आना तो नियॉन चाहिए, लेकिन नियॉन उस टाइम पर रिसर्च नहीं किया गया था, तो फ्लोरीन के बाद में क्या आ गया, डायरेक्ट सोडियम आ गया। ठीक है, तो न्यूलैंड अठारह सौ सड़सठ ने उस समय तक ज्ञात तिरसठ तत्वों को आठ आठ के समूह में वर्गीकृत किया और अष्टक नियम का प्रतिपादन किया। ध्यान रखिए उस टाइम पे सिर्फ, सिर्फ सिक्सटी थ्री एलिमेंट्स ज्ञात थे उस टाइम पर जब न्यूलैंड ने ये नियम दिया था। ठीक है, इस नियम के अनुसार यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में रखा जाए तो कोई भी तत्व अपने आठवें तत्व के समान गुणधर्म वाला होगा, जैसे कि संगीत का आठवां स्वर प्रथम स्वर के समान होता है। उदाहरण, लिथियम से शुरू करने पर आठवां तत्व सोडियम आता है, जो लिथियम के गुणों से समानता रखता है। चलिए अब भैया ये सारी चीज़ें हो गई। अब आए लोथर मेयर साहब, इन्होंने बोला कि मैं भी कुछ बता दूं। Lother Meyer, ठीक है, न्यूलैंड के बारे में क्या दे रखा है, ये वाला नियम भी आगे जाके फ्लॉप हो गया। जैसे Dobereiners का नियम फ्लॉप हुआ, वैसे ये नियम भी आगे जाके क्या हो गया, फ्लॉप हो गया साहब। क्या है, बाद में यह देखा गया है कि यह उच्च परमाणु भार वाले तत्वों पर लागू नहीं होता। चलिए क्या करे बेचारा, उच्च परमाणु भार वाले तत्वों पर लागू नहीं होता, इसलिए इस नियम का विशेष ध्यान नहीं दिया गया। फिर भी इस नियम से पहली बार यह पता चला कि तत्वों को परमाणु भार के गुणों में क्या है, आवर्तिता पाई जाती है, कि इसके समान गुणों वाले तत्व आते हैं, कि इस क्रम में उसके समान गुण वाले तत्व आ जाएंगे। जैसे लिथियम के बाद में समान गुण वाला तत्व कौन आ रहा है, सोडियम आ रहा है।
तो ये कुछ जानकारी मिली उस टाइम पर। अब ये लोथर मेयर साहब ने, ये Lother Meyer, Lother Meyer का वक्र देखिए आप, ठीक है। यहाँ पर जो Lother Meyer साहब ने जो वक्र दिया है, इसमें परमाणु क्रमांक, इधर परमाणु क्रमांक बढ़ता हुआ परमाणु क्रमांक दे रखा है, और ये परमाणु आयतन, परमाणु आयतन मतलब जब अपन किसी समूह में चलते तो ऊपर से नीचे चलने पर क्या होता है, परमाणु का आयतन क्या होता जाता, बढ़ता जाता है। तो एक तो परमाणु आयतन मतलब वॉल्यूम साइज, और ये परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक का ये ग्राफ दे रखा है। अब ये देखिए कि कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं यहाँ पर, है ना। जैसे यहाँ पर लिथियम को बिठा रखा है, यहाँ सोडियम को बिठा रखा है, यहाँ पोटेशियम को बिठा रखा है, यहाँ रूबिडियम को, यहाँ पर सीजियम को। मेरी बात ध्यान से सुनना। फिर जैसे कि यहाँ की बात करें अपन, यहाँ पर बोरान को बिठा रखा है, यहाँ एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम, और जैसे नीचे नीचे इनको ये एलिमेंट्स कौन से बिठा रखे हैं, ये संक्रमण धातुएं बिठा रखी है यहाँ पे, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, इनको बिठा रखा। यहाँ पर गैलियम आ गया, ठीक है, यहाँ इंडियम। तो ये जो है ये शिखर पर, शिखर पर इनको बिठा रखा है क्षार धातुओं को। क्षार धातुओं को कहाँ पर बिठा रखा है, शिखर पर बिठा रखा है। प्रबल धनी तत्वों को शिखर पर उपस्थित है। तो क्षार धातुएं जो क्या है, lithium, sodium, potassium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, है ना, रू-, रूबिडियम और सीजियम, ये इनका क्या है, आकार बड़ा होता है। इनको कहाँ पर, जो वक्र दे रखा है उसके शिखर पर, पिक्स पर बिठा रखे हैं। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इनको वि-, विद्युत ऋणी तत्व वक्र के चढ़ते हुए भाग पर, जो भी विद्युत ऋणी तत्व है उनको वक्र के चढ़ते हुए भाग पर, कहाँ पर, जैसे ये फ्लोरीन को यहाँ पर चढ़ा रखा है, यहाँ पर दे रखा है फ्लोरीन, क्लोरीन को चढ़ते हुए भाग पर क्लोरीन, यहाँ पर ब्रोमीन दे रखा है, यहाँ पर आयोडीन दे रखा है। तो जो विद्युत ऋणी तत्व है उनको वक्र के चढ़ते हुए भाग पर बता रखा है। आठवें समूह के तत्व वक्र के निचले भाग में स्थित हैं, ठीक है। जो आठवां समूह है उसके तत्व कहाँ पर, वक्र के निचले भाग में स्थित है, ये वाले।
ये आठवें समूह के तत्व हैं जो वक्र के निचले भाग पर स्थित हैं। तो उसने इस वक्र के आधार पर यह नियम दिया कि तत्वों के गुण सामान्यतः उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। किसने दिया ये? Lother Meyer साहब ने दिया। तो Lother Meyer ने सन अठारह सौ उनसत्तर में तत्वों के परमाणु भारों तथा परमाणु आयतनों के बीच एक वक्र बनाया जिसे Lother Meyer वक्र कहते हैं। उन्होंने पाया कि समान गुणों वाले तत्व वक्र में समान स्थान पर स्थित हैं। समान गुणों वाले वक्र में समान स्थान पर, जैसे कि समान गुण वाले ये तत्व है lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, तो ये कहाँ पर है? शिखर पर है। विद्युत ऋणी तत्व कहाँ पे? जहाँ पर चढ़ाव हो रहा है वहाँ पर हर जगह किसको बिठा दिया? पहरेदारी के लिए विद्युत ऋणी तत्वों को बिठा दिया। आठवें समूह के तत्वों को कहाँ रखा गया है? निचले भाग में रखा गया है वक्र के। कहाँ रखा गया? निचले भाग में रखा गया है। तो ये दो तीन कुछ एनालिसिस किया उन्होंने बस कि ये, ये इस इसको यहाँ यहाँ इस इस कंडीशन में रखा जाए। किसने? Lother Meyer साहब ने। तो आज के इस लेक्चर में हमने जो बात करी, एक तो Dobereiner का त्रिक नियम, फिर हमने बात करी न्यूलैंड का अष्टक नियम, फिर Lother Meyer का वक्र। ठीक है, हम आज के इस लेक्चर को यहीं एंड करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, मेंडलीफ का आवर्त नियम और आधुनिक आवर्त नियम पढ़ेंगे। ओके, तब तक के लिए ओके बाय।